वेलकम फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल Indian Kanoon In Hindi में। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि 2023 में पति पर तीन मुसीबतें आ रही हैं, क्योंकि पति को बहुत सारी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है चीज़ों में कुछ बदलाव होने की वजह से। कई बार व्यक्ति अपने केस खुद भी कोर्ट में लड़ते हैं, चाहे वो फाइनेंशियल दिक्कत की वजह से हो या फिर कोई और वजह हो, जिससे व्यक्ति को प्रैक्टिस का पता नहीं होता और वो लोग किताबों में ढूंढते हैं और जज साहब को समझाने लगते हैं। ऐसा करने से आपको बचना है जब कोई भी व्यक्ति अपना केस खुद लड़ रहा हो। इसीलिए आज की वीडियो में हम प्रैक्टिकली जो हस्बैंड की समस्याएं आ रही हैं उसी के बारे में बात करेंगे। 2023 में अभी करंट टाइम में कोर्ट Maintenance की केस को लेकर काफ़ी सख्त है। अगर पति अनएम्प्लॉयड भी है तब भी पति पर Maintenance लगाया जाता है। आप कोर्ट में कोई भी एक्सक्यूज़ दे दो, आप Maintenance देने से नहीं बच सकते। एक ही चीज़ पति को बचा सकती है कि पति कोर्ट में ये साबित करे कि आपकी पत्नी कामकाजी है और वो अच्छी सैलरी लेती है, तभी आप Maintenance देने से बच सकते हैं। मैक्सिमम शहरों में एड इंटेरिम का भी प्रचलन बढ़ गया है, यानी कि लड़की एप्लीकेशन देकर आई और कोर्ट ने पहली ही डेट में कह दिया कि इतना Maintenance पत्नी को दे दो। इससे पति पक्ष पर बहुत सारी दिक्कत आ रही है, क्योंकि कोर्ट में पैर रखते ही हस्बैंड को पैसा देना है, इसीलिए भी आपको मेंटली प्रिपेयर रहना है। इसके बाद हम आ जाते हैं ट्रांसफ़र पिटीशन पर, यानी कि लड़की केस को ट्रांसफ़र करवाने के लिए पिटीशन डालती है हाई कोर्ट में या फिर सुप्रीम कोर्ट में। लड़के के पास दो ऑप्शन होते हैं, या तो वो उस ट्रांसफ़र पिटीशन को कंटेस्ट करे या फिर ना करे। तो ऐसे में कंटेस्ट कर भी सकते हैं, लेकिन मैक्सिमम केसेस में सुप्रीम कोर्ट की बहुत सारी GUIDELINES हैं कि महिलाओं की सुविधाओं का ध्यान में रखना चाहिए, तो कंटेस्ट करके कोई फ़ायदा भी नहीं है। उसके बाद बहुत सारे लोग Anticipatory Bail के लिए जा रहे हैं। जब भी मुकदमा दर्ज हुआ उन्हें ये समझाया भी गया कि Anticipatory Bail की कोई आवश्यकता नहीं है, फिर भी लोग Anticipatory Bail के लिए जाते हैं। अगर गलती से Anticipatory Bail खारिज हो जाती है तब हाई कोर्ट में जाना पड़ता है। जब लोग हाई कोर्ट में पहुंचते हैं तब तक चार्जशीट फाइल हो जाती है, तो कोई लॉजिक ही नहीं रहता। फिर जब ऑर्डर आता है तो उसमें कुछ कंडीशंस लिखी होती हैं, फिर आप बाउंड हो जाते हो और आपकी ये कंडीशन फॉलो ही करनी पड़ती है। तो फिर Anticipatory Bail में जाने से कोई फ़ायदा नहीं मिला, इसके आपको नुकसान भी हो सकते हैं। आप अगर मैट्रिमोनियल केस को फाइट कर रहे हैं तो इन सब चीज़ों को आप ध्यान में ज़रूर रखें। तो आई होप दोस्तों इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। तो ऐसे ही कानून से संबंधित जानकारियाँ पाने के लिए आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो में लास्ट तक जुड़े रहने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद।